जो हमें देने वाला है उनको हम दे ऐसी हमारी क्या ओकात है पर परफी वो जो भाव है इश्वर के प्रती समर्पित का वो यहां पे हम बताने जा रहे है तो एसा ही बहुत ही प्यारा सा ड्रामा हमारे बीच में टीचर्स और स्टूडेंट गुजराती मीडियम के यहां पे हम महादेव नी पुजा सुंदर मजानो अड्रामा आपनी बच्चे लए ने आविरिया छे गुजराती मीडियम नाच स्टूडेंट जाच स्टूडेंट ओम नमश्य बाई ओम नमश्य ये देखो पापा सारा दूद बरबाद कर रहे हैं इस से अच्छा तो किसी गरीब को पिजाई देते हैं कम जनम पेट तो भरता उसका पता नहीं है अनविश्वास कब खत्म होगा लोगों का बेटा तो उन्हें पूजा करने दे तो आम में बेटा इसमें गलती तेरी नहीं गलती शायद मेरी ही है जो मैं अपनी नौकरी पैसा कमाने में और तुझे एडूकेशन देने में इतना बीजी रहा कि शायद तुझे सलसकार देना ही भूल जा बेटा तुझे पता है शिवलिंग होता क्या है नहीं पता ना कोई बात में तेरे जैसे बहुत सारे लोगों को नहीं पता कि शिवलिंग होता क्या है लोग अपने अपने हिसाब से उसका अलग अलग यार्थ निकाल लेते हैं लेकिन असल में शिवलिंग मा पारवती और शिव का सवरूक है जो पूरी श्रिष्टी के निर्वाता है और रही बात ते बहुत सारा विष्ट निकला और शिष्टी को बचाने के लिए भगवान शिव जी ने उसे धारन कर लिया जिसकी वज़े से उनका कंट पूरा नीला पड़ गया और उनके शरीर में बहुत जलन होने लगी और उनकी इसी पीड़ा को समाप करने के लिए देवी देवताओं रभे जने भगवान शिव जी पर जल और दूद का अभिशेक किया इसी लिए तो कहते हैं बेटा कि हमारे महादेव इतने भोले हैं कि वो तो मात्र महादेव का अभिषेक करने के लिए जल में दूद का अंश्भारी काफी होता है और रही लेकिन खाना छोड़ के आ जाते हैं। आप लोग बड़े बनाते हो, केक लाते हो खाने के लिए, लेकिन उसे मुझे मल देते हो। अगर यही खाना और केक आप किसी घरीब को दे दो, तो उसका दो वक्त का पेट भर जाएगा। पेटा मुझे एक बात बताओ, आज तो 25 साल का हो गया है, तुने आज तक कितनों को दूद और खाना खिलाया है। बता बता, किसी को भी नहीं ना, जब भगवान को जल चराने या दूद चराने की बारी आती है, तभी हमें वेस्टेज और समा सेवा याद आती है। बेटा मैंने ही कहता कि मौडन बद बद हूँ, लेकिन अपने संस्कारों को हमेशा साथ लेके चलूँ, मैं तो तुझे ये बात बताना भूल गया, लेकिन तू ये बात अपने बच्चे को बताना मत भूलना, समझा हाँ, हाँ पापा, चला आज के लिए बहुत है, हुजा संसकार दिया, अए, बहुत बहुत धन्यवाल, बाई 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 बेटा, अंकल, हर हर महादेब, बेटा, हर हर महादेब, माता पिता की जिम्मेदारी बनती है, कि वो बच्चों के साथ धर्म की शिक्षा जरूर बाटे, जोड़ा तालिया हो जाए, ये था हमारा संसकार का कंसेप्ट जो हम बताना चाहते हैं बच्चों में, बच्चों को सिखाना चाहते हैं,